अब EXPONENTIAL फंक्शन की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, सीधे हम उन पे आते हैं, उन प्रॉपर्टीज को देखते हुए फिर सीधे क्वेश्चन करेंगे हम लोग, ठीक है। जो आपके मेडिकल में यूज होता है कैलकुलेशन बेस्ड है ना, वो सारी प्रॉपर्टीज हम लोग देख लेते हैं जिनका यूज होता है कैलकुलेशन में, और बहुत ईजी हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। अगर हमने ए की पावर जीरो किया, प्रॉपर्टी नंबर वन प्रॉपर्टीज बता रहे हैं, ठीक है, किसकी प्रॉपर्टीज हैं ये? EXPONENTIAL फंक्शन की प्रॉपर्टीज हैं। इसमें अगर हमने पावर किसी की भी जीरो करा तो आंसर हमें कितना मिलेगा? वन मिलेगा। आंसर हमें कितना मिलेगा? वन मिलेगा, ठीक है, इतनी बात क्लियर। ये हो गई पहली प्रॉपर्टी, ठीक है। सेकंड प्रॉपर्टी, सेकंड प्रॉपर्टी क्या है? अगर हमने ए की पावर m इंटू ए की पावर n किया, बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत ध्यान से, यहां पे बेस क्या है? बेस सेम है, ये बेस और ये बेस दोनों सेम है। पावर क्या है? पावर चाहे डिफरेंट हो चाहे सेम हो डजेंट मैटर, पावर चाहे डिफरेंट हो चाहे सेम हो डजेंट मैटर, ठीक है। ए बेस दोनों में क्या है? बेस, ये क्या है? बेस, क्या है ये? बेस है। तो हमने कहा बेस अगर सेम हो, बेस अगर सेम हो तो पावर के लिए, पावर के लिए ये जो मल्टीप्लीकेशन का साइन है ना, ये मल्टीप्लीकेशन का साइन जो है ये प्लस का बन जाता है पावर के लिए, ठीक है, ठीक है। आपको दिख रहा है मल्टीप्लीकेशन का साइन कैसे बन गया? हमने ऐसे देखा तो ये प्लस का बन गया। पावर्स के लिए हमेशा ये साइन बदल जाता है, पावर्स के लिए क्या करता है? बदल जाता है। तो बताइए बेस अगर सेम होगा तो बेस एक दफा, जो चीज सेम होगी उसको एक दफा लिखना है और जो जहां लिखा है उसको वहीं लिखना है। बात समझ में आ रही है? जैसे ये बेस है, बेस क्या है? सेम है, सेम है, तो बेस क्या है? नीचे, बेस नीचे ही लिखा जाएगा ना। हाँ, तो बेस का जो बेस होगा वो नीचे यहां भी लिखा जाएगा बराबर में, ठीक है। अब बताओ पावर क्या होंगी? पावर के लिए हमने बताया ना, पावर के लिए ये जो मल्टीप्लीकेशन का साइन है ये क्या बदल जाएगा? यानी कि पावर के लिए ये हमेशा प्लस हो जाएगा, यानी कि m को आपको n में जोड़ना है, क्या करना है? जोड़ना है, यानी कि ये हो जाएगा m प्लस एन। इतनी बात क्लियर? ओके। अब property number third, property number third, property number third में ये कह रहे हैं अगर a की पावर m है और डिवाइडेड बाय a की पावर n है, डिवाइडेड बाय a की पावर n है, बेस सेम है, क्या है? बेस सेम। जो चीज सेम होती है उसे कितनी बार लिखना होता है? उसे एक ही बार लिखना होता है, चाहे वो कितने भी टाइम लिखा हो, ठीक है। यहां पे दो बेस दिख रहे हैं, हमें कहा सेम है तो एक दफा लिख लेंगे यहां पे, ठीक है।
एक दफा लिख लिया। अब उसके बाद ये जो बटे का साइन है पावर के लिए क्या बन जाएगा, माइनस का। सुन लीजिए ध्यान से, ये जो बटे का साइन है, डिवाइड करने का जो साइन है, ये पावर के लिए क्या बन जाएगा, माइनस का। यानी कि हम क्या करेंगे, पावर को आपस में घटा देंगे। ये याद करने का तरीका मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। मतलब एक लॉजिकल तो मैंने सारी चीजें बताई दी हैं, लेकिन आपको ध्यान रखने के लिए मैं बता रहा हूं कि भाई ये देखो पावर के लिए क्या होगा, ये वाला साइन जो है प्लस का बन जाएगा, और अगर डिवाइड में है तो डिवाइड का जो साइन होगा वो पावर्स के लिए नेगेटिव का साइन बन जाएगा। इतनी बात क्लियर है। अच्छा, अब आप प्रॉपर्टी नंबर थर्ड पे हो चुके हो, प्रॉपर्टी नंबर फोर्थ पे आओ। <clears throat> प्रॉपर्टी नंबर फोर पे अगर हमने इस तरह से लिखा है वन अपॉन ए की पावर एम, वन अपॉन ए की पावर एम, अगर कुछ इस तरह का फंक्शन है तो आपसे मैं ये बोल रहा हूं कि जब ये पावर ऊपर जाती है, अभी यहां तो पॉजिटिव में है ना, अभी यहां पॉजिटिव में, जब ये पावर ऊपर जाएगी तो ये कैसी हो जाएगी, ये कैसी हो जाएगी, नेगेटिव। चलो इसका और थोड़ा सा और देख लेते हैं, थोड़ा सा और डिटेल में जाते हैं। अच्छा बताइए, वन को क्या लिख सकते हैं, ए की पावर जीरो लिख सकते हैं। वन को क्या लिख सकते हैं, ए की पावर जीरो लिख सकते हैं। अब आप बताइए क्या ये यही वाला फॉर्म हो गया? हाँ ये यही वाला फॉर्म हो गया। हम क्या कर लेंगे, ए की पावर जीरो माइनस एम कर लेंगे, ठीक है। तो इसको क्या लिख सकते हैं, ए की पावर माइनस एम, सही है। तो यानी कि जहां पर वन अपॉन ए की पावर एम लिखा हो वहां पर हम क्या कर सकते हैं, ए की पावर माइनस एम कर सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद प्रॉपर्टी नंबर फिफ्थ पे आते हैं, इसको आप नोट कर लीजिए। ओके, प्रॉपर्टी नंबर फिफ्थ में बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, ठीक है। अभी तक इसमें क्या हो रहा था, EXPONENTIAL फंक्शन की जो भी प्रॉपर्टीज अभी तक हमने पढ़ी हैं उनमें बेस सेम था, बेस सेम था, और आपको पता है जो चीज सेम होती है उसको एक दफा लिखा जाता है, ठीक है। और पावर्स के लिए जो होता है, मेरे दो स्टेटमेंट आप बहुत ध्यान से याद कर लीजिए या इसे कुछ भी कर लीजिए, ठीक है, इसे आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? पहली बात क्या है, जो चीज सेम है, बेस या पावर, बेस या पावर में जो चीज सेम होगी आपको वो एक दफा लिखनी है। अभी तक आपने क्या देखा है, अभी तक बेस सेम है ना, अभी तक बेस सेम देखा है ना, तो बेस को क्या देखा है, बेस यहां भी थी ए की पावर एम, यहां पे ए की पावर एम था, यहां पे ए की पावर एन था, तो बेस सेम थी तो हमने इधर इक्वल करके एक बेस लिखा था, और जो जहां पे लिखा है यानी कि बेस में है तो बेस में ही रहेगा। बात समझ में आ रही है? यानी कि ए अगर बेस में इन दोनों तरफ है, इस तरफ है और दोनों दोनों में बेस है, ठीक है, ए की पावर एम भी, ए की पावर एन में दोनों में बेस ए ही है ना, सेम बेस है, तो बताइए इधर जो लिखेंगे वो भी ए ही बेस होगा, सही है। अब पावर्स के लिए क्या होगा, पावर्स डिफरेंट हो चाहे सेम, पावर्स के लिए क्या होगा, साइन जो नीचे का साइन होता है जो इन दोनों के बीच लगा होता है वो साइन हमेशा इनटू का प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, डिवाइड का मतलब बटे का माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा। और बहुत सिमिलैरिटी भी है, डिवाइड का साइन ये होता है और माइनस का भी ये होता है, सही है। और इनटू का साइन ऐसे होता है और थोड़ा सा आप ऐसे तिरछा करके देखोगे तो प्लस का साइन भी दिखेगा आपको। इतनी बात क्लियर है? क्लियर है? ओके। अब मैं आ रहा हूं उस चीज पे जिसमें बेस डिफरेंट होगा और पावर सेम होगी, ठीक है। तो यहां पे मैंने कहा ए की पावर एम है, इंटू ये बी की पावर एम है, ठीक है। तो अब बताइए पावर क्या है, सेम, बेस क्या है, डिफरेंट। तो हमने कहा पहली बात आपसे क्या कही थी, जो चीज सेम होगी उसे एक दफा लिखना है। क्या लिखना है, एक दफा लिखना है। क्या फिर से बोलिए, फिर से बोलिए, फिर से थोड़ा सा रिपीट करिए, क्या बोला हमने, जो चीज सेम होगी उसे एक दफा लिखना है। तो बताइए, और जहां लिखी है, जहां लिखी है, अगर इधर पावर में है तो उधर पावर में रहेगा, अगर इधर बेस में सेम है तो इधर बेस में रहेगा। इतनी बात क्लियर है। तो बताइए यहां पे क्या होगा, यहां पे हमने ऐसे ब्रैकेट करा क्योंकि हमें पावर में जाना है सबसे पहले, और यहां पे एम लिख लिया, ठीक है। दो, यहां पे क्या है, बेस पावर सेम है तो मैंने एक पावर कर लिया, एक दफा लिख दिया उसको, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। अब देखिए मेरी बात सुनिएगा ध्यान से, ये साइन जो है पावर्स के लिए चेंज होता है लेकिन बेस के लिए कभी चेंज नहीं होता है। अगर पावर सेम है और बेस डिफरेंट है तो आप क्या करो, बेस का मल्टीप्लीकेशन सिंपली आप करा लोगे, तो ये क्या हो जाएगा, ए इंटू बी एक ब्रैकेट में, और उसकी पावर क्या हो जाएगी, एम, ठीक है, उसकी पावर क्या हो जाएगी, एम हो जाएगी, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट है और अभी कुछ कैलकुलेशंस में इसका यूज भी मैं आपको दिखाता हूं एग्जांपल्स के थ्रू, ठीक है, एग्जांपल्स के थ्रू मैं उसको यूज दिखाता हूं आपको, ठीक है। <clears throat> ओके, तो क्वेश्चन नंबर वन स्टार्ट हो जाइए। क्वेश्चन नंबर वन, टू की पावर माइनस वन इंटू टू की पावर टू, ठीक है, ठीक है, क्वेश्चन समझ में आ रहा है। अब देखिए यहां पे बेस क्या है, बेस क्या है दोनों तरफ, बेस क्या है, सेम है, बेस क्या है, सेम है। और बताओ क्या बेस सेम है, हाँ बेस सेम है। तो बताओ क्या बेस को एक, एक बार, एक बार लिखेंगे, आप सही कह रहे हो क्या, बेस को एक बार लिखना है, हाँ बेस को एक दफा लिखना है। तो बताइए यहां पे क्या करेंगे, टू को एक दफा लिख लिया, ठीक है, जो चीज सेम होगी उसको एक दफा लिख लिया। अब पावर्स के लिए क्या करना है, पावर्स के लिए ये वाला साइन क्या होता है, पावर्स के लिए ये वाला साइन क्या होता है, प्लस में कन्वर्ट हो जाता है, यानी कि हमें क्या करना है, माइनस वन करना है और प्लस टू करना है। तो बताइए हमारा फाइनल आंसर क्या होगा, हमारा फाइनल आंसर होगा टू की पावर वन, टू की पावर वन। इतनी बात क्लियर है, ये बात समझ में आ रही है ना कि माइनस वन प्लस टू का मतलब क्या हुआ, two minus one, two minus one, बात समझ में आ रही है, ठीक है। यानी कि हम क्या कर रहे हैं, माइनस वन प्लस टू का मतलब क्या हुआ, दो में से एक घटा रहे हैं, सिंपली एकदम क्लियर है। तो यहां पे क्या होगा, टू की पावर वन हो गई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू करते हैं। <coughs> क्वेश्चन नंबर टू, थ्री की पावर सिक्सटी इंटू फाइव की पावर ट्वेंटी। अब आप कहोगे सर ये तो एकदम आउट ऑफ सिलेबस हो गया, ये तो आउट ऑफ सिलेबस कैसे, मतलब यहां पे तो ना बेस सेम है ना पावर सेम है, और आपने ये क्वेश्चन दिया है, मैं समझ ही नहीं पा रहा हूं कि इसे कैसे करूं भाई, ना बेस सेम है ना पावर सेम है। तो हमने कहा एक बात बताओ, इसको, इसको आप बताओ क्या लिख सकते हो, थ्री की पावर क्या लिख सकते हैं, सिक्सटी को, इसको लिख सकते हैं ट्वेंटी इंटू थ्री, क्या लिख सकते हैं? ट्वेंटी इंटू थ्री, ठीक है। और यहां पे बताओ कितना है, फाइव की पावर ट्वेंटी, ठीक है। EXPONENTIAL फंक्शन की एक छठी प्रॉपर्टी जो भी बहुत इंपॉर्टेंट है वो भी आपको देखना बहुत जरूरी है और बहुत अच्छे से ये चीज समझिएगा कि अगर ए की पावर, ए की पावर m की ब्रैकेट बना के n है, ठीक है, क्या बोला हमने, a की पावर m है, उस पूरी चीज का ब्रैकेट लगा हुआ है और बाहर पावर n है, तो मैं बोल सकता हूं इसको कि आप पावर्स का मल्टीप्लीकेशन करा लो और इसे लिख लो a की पावर m इंटू एन, सही है। तो बताइए क्या इस वाले फंक्शन में a की पावर m इंटू एन है, तो बताओ क्या ये a की पावर m इंटू एन को हम ऐसे लिख सकते हैं? हाँ ऐसे लिख सकते हैं कि a की पावर m की पावर कर ले n, ठीक है। तो बताओ a की पावर हमने क्या करा, आ, इसको लिख लिया हमने a की पावर यानी कि थ्री की पावर थ्री और उस पूरे की पावर कर लिया ट्वेंटी, और ये कितना हो गया, ये हो गया फाइव की पावर ट्वेंटी, सही है, फाइव की पावर ट्वेंटी। तो बताओ ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन की पावर ट्वेंटी, और ये कितना हो गया, फाइव की पावर ट्वेंटी, ठीक है, ट्वेंटी सेवन की पावर ट्वेंटी ये हो गया और फाइव की पावर ट्वेंटी ये हो गया, ठीक है। अब इसको मैं यहां पे कर लेता हूं, ठीक है। इसके अब, इसके बाद आगे ट्वेंटी सेवन की पावर ये हो गया, ट्वेंटी सेवन की पावर ट्वेंटी इंटू ये कितना हो गया, फाइव की पावर ट्वेंटी। अब आप बताओ क्या इसमें बेस सेम है? नहीं, इसमें बेस सेम नहीं है। क्या इसमें पावर सेम है? हाँ, इसमें पावर सेम है। इसका मतलब इसमें क्या पावर अगर सेम होती है तो हमें क्या करना होता है, जो चीज सेम होती है उसको एक दफा लिखना होता है, ठीक है। अब उसके बाद बताओ बेस क्या है, डिफरेंट है? हाँ बेस डिफरेंट है, लेकिन बेस के लिए ये वाला साइन के लिए ये वाला साइन चेंज नहीं होता है, बेस के लिए ये वाला साइन चेंज नहीं होता है। तो हमें क्या करना है, सीधे सीधे सत्ताईस का मल्टीप्लीकेशन कराना है, पांच से जो भी आपका मल्टीप्लीकेशन करा के आ रहा हो उसकी पावर ट्वेंटी कर देना, यही आपका फाइनल आंसर होगा, ठीक है। Okay, question number three, question number three पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। नाइन की पावर 153 डिवाइडेड बाई थ्री की पावर 200, ठीक है, नाइन की पावर 153 डिवाइडेड बाई थ्री की पावर 200। तो क्या आप बताओ क्या इसमें बेस सेम है? नहीं, इसमें बेस सेम तो नहीं है। जब बेस सेम नहीं है तो बताओ अब हम इसको कैसे कर सकते हैं? ना बेस सेम है ना पावर सेम है। जब बेस सेम होती है तो सर ने बताया था या तो बेस सेम होगी EXPONENTIAL फंक्शन की प्रॉपर्टी लग सकती है, या पावर सेम होगी EXPONENTIAL फंक्शन की प्रॉपर्टी लग सकती है, लेकिन ऐसा कोई केस तो सर ने बताया ही नहीं है, ऐसा कोई केस तो सर ने बताया ही नहीं है। तो आप बताओ मुझे, आप बताओ क्या ये नाइन थ्री का मल्टीपल है? हाँ ये थ्री का मल्टीपल है, हाँ ये थ्री का मल्टीपल है, यानी कि इसको हम क्वेश्चन के फॉर्मेट में जो हमें पता है कि बेस सेम हो जाए तो उस फॉर्मेट में हम ला सकते हैं, क्योंकि ये थ्री का मल्टीपल है। और आपको जो वाली प्रॉपर्टी बताई है कि ए की पावर एम की पावर जो n होगी वो बराबर होगा a की पावर m इंटू एन के, सही है। तो इसको हमने सबसे पहले लिखा क्या, इसको हमने लिखा थ्री की पावर टू, भाई थ्री की पावर टू लिखा, और ये हो गया कितना 153, और ये डिवाइडेड बाई कितना हो गया थ्री की पावर 200, सही है। अब आपको समझ में आ गया होगा, क्लियर है। अब क्या करना है, ये a की पावर m की पावर n का फॉर्म हो गया, तो इसकी जगह पे क्या कर देंगे, a की पावर m इंटू एन, यानी कि पावर्स का मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा। तो बताइए क्या हो जाएगा, थ्री की power two into one fifty three divided by three की पावर 200, सही है। तो बताइए इसका मल्टीप्लीकेशन होगा क्या होगा, थ्री की पावर टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन का जीरो, कैरी हुआ वन, टू वन जा वन और थ्री, थ्री हंड्रेड एंड सिक्स, और ये हो गया थ्री की पावर 200। अब आप बताओ क्या बेस सेम है? हाँ बेस सेम है, बेस सेम है, हाँ बेस सेम है। जो चीज सेम होती है उसे कितनी दफा लिखना होता है, उसे एक दफा लिखना होता है। तो यहां पे हमने क्या करा, थ्री एक दफा लिख लिया। <clears throat> इतनी बात क्लियर है? हाँ क्लियर है। अब उसके बाद क्या करना है, पावर्स के लिए ये वाला जो साइन है ये किसमें कन्वर्ट हो जाता है, ये नेगेटिव में कन्वर्ट हो जाता है, यानी कि पावर्स को आपस में क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। पावर्स को आपस में क्या करना है, सब्ट्रैक्ट, यानी कि ये हो गया 306 माइनस 200, आपका फाइनल आंसर कितना हो जाएगा, थ्री की पावर 106। यही आपका फाइनल आंसर होगा। ये आपका क्या होगा, फाइनल आंसर होगा। अच्छा, और क्वेश्चन के थ्रू आपको और समझ में आ जाएगा और क्लियर हो जाएगा, तो और एग्जांपल्स ले लेते हैं, थोड़े से और एग्जांपल्स ले लेते हैं, एक दो और। <coughs> और इन एग्जांपल्स के बाद हम लोग सीधे सीधे हम लोग ग्राफिकल अप्रोच करेंगे किसकी, EXPONENTIAL फंक्शन की, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके फिजिक्स में ग्राफ का बहुत यूज होता है। EXPONENTIAL फंक्शन का ग्राफ आपको पता होना चाहिए कि भाई EXPONENTIAL फंक्शन का ग्राफ क्या होता है। और वहीं से हम लोग स्टार्ट कर देंगे लॉगरिथमिक फंक्शंस। और अब इसके बाद चलिए हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं वापस, जिसके माध्यम से आपको समझ में आ जाएगा और क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चंस का समूह बनाते हैं। क्वेश्चंस का समूह मतलब अभी हम लोग छोटे छोटे क्वेश्चंस कर रहे थे, अब हम एक बड़ा क्वेश्चन करेंगे जिसमें सारी चीजों का यूज हो जाए, ठीक है, जिसमें सारी चीजों का यूज हो जाए। तो ये क्वेश्चन आपका फाइनल क्वेश्चन है। इसके बाद हम लोग जो है सीधे ग्राफिकल अप्रोच में पहुंच जाएंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन ये है, टू की पावर टू इंटू टू की पावर माइनस हंड्रेड इंटू टू की पावर सिक्स इंटू टू की पावर एट इंटू फोर की पावर सिक्स डिवाइडेड बाई टू की पावर माइनस फोर इंटू टू की पावर माइनस थ्री फिफ्टीन, ठीक है, माइनस थ्री फिफ्टीन, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को हमें करना है, तो बताओ पहले आप ऊपर की बात सॉल्व करो, नीचे की बात अलग सॉल्व करो और फिर ऊपर नीचे की बात सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। अभी तक हम लोगों ने यही करा है। तो बताइए यहां पे बेस क्या है, सेम है, यहां पे बेस क्या है, सेम है, यहां पे बेस क्या है, सेम। जब तक बेस सेम होता जाए तब तक पकड़ते जाओ। यहां पे बेस क्या है, सेम, यहां पे बेस डिफरेंट है, तो देखा ये टू का मल्टीपल है, इसको हम बना सकते हैं बेस सेम, इसको हम बना सकते हैं। जहां पे अगर ये बेस टू है और ये नंबर इसका मल्टीपल है, मल्टीपल है, तो मैं कह रहा हूं कि इस नंबर को मैं बना सकता हूं बेस टू, ठीक है। अब देखो आप कैसे करोगे, इस वाले पार्ट को मैं ऊपर ले गया और ये फोर की पावर सिक्स का मतलब हो गया टू की पावर टू की पावर सिक्स, सही है। ए की पावर एम की पावर एन का मतलब होता है एम इंटू एन, सही है, एम इंटू एन। तो हम इसको क्या कर लेंगे, टू की पावर कर लेंगे ट्वेल्व, सिक्स इंटू टू कर लेंगे, यानी कि टू की पावर ट्वेल्व। अब बताओ ये फोर की पावर सिक्स ना रह के क्या बन गया, टू की पावर ट्वेल्व। तो बताओ इसको हम हटा देते हैं यहां से, ठीक है, और यहां लिख लेते हैं टू की पावर ट्वेल्व। अब बताओ ये भी बेस सेम, ठीक है। तो ऊपर की बात पहले सॉल्व कर लेते हैं, बेस सेम होगा तो ऊपर एक दफा हो जाएगा, ठीक है। जो चीज सेम होगी चाहे वो दो बार हो चाहे वो तीन बार हो, उसको एक बार ही आपको लिखना है। जो चीज सेम होगी उसको एक बार लिखना है। और पावर्स के लिए, पावर्स के लिए क्या होगा, पावर्स के लिए जो बीच वाले साइन है सब क्या कन्वर्ट हो जाएंगे किसमें, प्लस में, यानी कि एडिशन में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो बताइए क्या सब पावर्स को जोड़ दें आपस में? हाँ बिल्कुल सही सोच रहे हैं, सारे पावर्स को आपस में जोड़ दें। तो ये कितना हो जाएगा टू, और जो माइनस हंड्रेड है ना, माइनस हंड्रेड, अब आप कहोगे कि सर अब यहां पे आप क्या करना चाहिए, यहां पे क्या करना चाहिए, आप बताओ कि यहां पे माइनस हंड्रेड लिखें कि प्लस हंड्रेड लिखें? आप कहोगे प्लस हंड्रेड लिखो क्या? नहीं, जो वैल्यू माइनस में है उसको एज it is यहां पे रख देना है, ठीक है। तो यहां पे कितना होगा, माइनस हंड्रेड, माइनस हंड्रेड। ये आप जोड़ ही रहे हो क्योंकि इसकी वैल्यू तो पहले से ही माइनस हंड्रेड है ना, मैंने तो कोई छेड़खानी नहीं करी है, मैंने तो बीच में प्लस ही साइन लगाया था, लेकिन प्लस और माइनस क्या हो गया, माइनस हो गया। बात समझ में आ रही है? अच्छा अब बताइए कितना हो गया, प्लस सिक्स हो गया, ये कितना हो गया, प्लस एट हो गया, ये कितना हो गया, प्लस ट्वेल्व हो गया। अब नीचे पे आ जाओ, नीचे पे आ जाओ, बताइए क्या यहां बेस टू है, यहां भी बेस टू है, तो बताइए इन दोनों का अगर बेस सेम होगा तो हम कितनी दफा लिख लें, एक दफा बेस लिख लें, सही है। उसके बाद बताओ यहां पे माइनस फोर है, यहां पे माइनस थ्री वन फाइव है, तो हमें क्या करना है, माइनस वाले को सेम सेम लिख देना है, कोई छेड़खानी नहीं करनी है। तो बताओ यहां पे क्या हो जाएगा, जोड़ के minus four minus three one five, minus three one five. अब आप आपस में इनको जोड़ दो, इनको जोड़ दो आपस में कितना आ रहा है, जोड़ो तो ये कितना हो जाएगा, सिक्स टू एट, एट और एट सिक्सटीन, सिक्सटीन और टू सिक्सटीन और टू एटीन, एटीन और ten twenty eight, twenty eight minus hundred. तो बताइए माइनस का हंड्रेड है, और प्लस का 28 है, ठीक है। तो आपको मैं ट्रिक बता रहा हूं, सुनिएगा ध्यान से। जब कोई माइनस में बड़ा नंबर होता है और प्लस में छोटा नंबर होता है तो आपको सिंपली क्या करना है, बड़े वाले में नंबर में से छोटा वाला नंबर घटा लेना है। तो घटा लीजिए, कितना आ रहा है, 10 में से 8 गया, 2 आ गया, ठीक है। यहां पे कितना बचेगा, 9, 9 में से 2 गया, 7 आ गया, सही है। और जिस बड़े नंबर के पास जो साइन है, मतलब समझ नहीं पाए, जो बड़ा नंबर है उसके पास जो साइन है आपको वो यहां पे लगा देना है, ठीक है। तो यहां पे कितना हो गया, 2 की पावर, इसको मैं इधर लिख देता हूं, ये कितना हो गया, 2 की पावर माइनस सेवेंटी टू, और नीचे कितना है, नीचे कितना है, माइनस फोर है, माइनस थ्री वन फाइव है। तो बताइए माइनस फोर और minus three one five same sign है तो एडिशन होगा, यहां पे डिफरेंट साइन था तो सब्ट्रैक्शन हो रहा है। ये ट्रिक है सब्ट्रैक्शन और, अ, एडिशन की। क्या जब डिफरेंट साइन होगा आपको सब्ट्रैक्शन करना ही करना है, जब सेम साइन होगा आपको एडिशन करना ही करना है। तो बताइए इनको सिंपली ऐड कर देंगे, कितना हो जाएगा, five four nine one three minus, ठीक है। अगर आपको ये बात समझ नहीं आ रही है तो इसके लिए हम एक वीडियो बनाएंगे अलग से जिसका नाम होगा बॉडमास, और उसमें सारे कन्वेंशन आपको बताए जाएंगे अच्छे से, तो वो वीडियो आप जरूर देखिएगा, ठीक है। इसके बाद आप देखिए माइनस थ्री वन नाइन यहां पे आया है, तो मैंने क्या करा, इसे लिख लिया 2 की पावर माइनस थ्री वन नाइन, ठीक है। अब देखिए यहां भी बेस सेम है, यहां भी बेस सेम है, बेस क्या है दोनों में सेम। तो अब हमें क्या करना चाहिए, अब हमें कुछ नहीं करना चाहिए। अगर बेस सेम होगा और ऊपर नीचे पावर है, पावर डिवाइडेड बाई है, सब, सब यहां पे डिवाइडेड बाई है, तो हमें क्या करना चाहिए, हमें कुछ नहीं करना चाहिए। अगर बीच में डिवाइड लगाओ, बेस सेम है, तो पावर्स के लिए क्या होता है, सब्ट्रैक्शन होता है। पावर्स के लिए क्या होता है, सब्ट्रैक्शन होता है। तो आप बताइए ये पावर अब यहां पे कितना होगा, 2 की power minus seventy two, minus seventy two, और ये पावर ऊपर जा रही है, तो बताइए क्या होगा, माइनस का माइनस थ्री वन नाइन, ठीक है, माइनस थ्री वन नाइन। अब बताइए माइनस और ब्रैकेट का मतलब क्या होता है, ये आपको बॉडमास में अच्छे से क्लियर होगा कि ब्रैकेट का मतलब होता है अगर माइनस साइन बाहर लगाए तो ये इनटू में है, इनटू में है, और मैंने बताया है कि इनटू मल्टीप्लीकेशन में अगर माइनस इवन टाइम्स आता है तो चला जाता है, माइनस अगर इवन टाइम्स आता है तो चला जाता है। तो बताइए यहां पे क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, तो ये क्या हो जाएगा फाइनली 2 की power minus seventy two plus three one nine. अब बताइए क्या डिफरेंट साइन है, हाँ ये डिफरेंट साइन है, इसका मतलब क्या करना है, सब्ट्रैक्शन करना है। सब्ट्रैक्शन कर लीजिए, कितना आ रहा है, 319, सब्ट्रैक्ट कर लिया 72, 927 एंड 1174 एंड 2। और साइन कौन सा, आ, कौन सा नंबर बड़ा है, बड़ा नंबर कौन सा है, 319, उसके पास साइन कौन सा है, प्लस का, तो आपके पास फाइनल साइन कौन सा आएगा, प्लस का आएगा, 2 की पावर 247, ये आपका फाइनल आंसर होगा। तो आपको एकदम क्लियर हो चुका है एक्सपोनेंशियल फंक्शन की जो प्रॉपर्टीज है, मैंने आपको सारी प्रॉपर्टीज बता दिया है, और इसके माध्यम से प्रॉपर्टीज को लेके आप कैसे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, कैसे अपनी कैलकुलेशन को और इजी कर सकते हो, वो मैंने आपको बता दिया है, वो मैंने आपको सिखा दिया है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं ग्राफिकल अप्रोच की तरफ, ठीक है, कि एक्सपोनेंशियल फंक्शन का ग्राफ क्या होता है, क्योंकि फिजिक्स में इसका बहुत यूज होता है कि एक्सपोनेंशियल फंक्शन का ग्राफ आपको पता ही होना चाहिए, ठीक है। तो अब हम लोग चलते हैं एक्सपोनेंशियल फंक्शन का ग्राफ के बारे में जानते हैं, ठीक है।